नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, यहाँ हम आज व्याकरण विभाग में देखेंगे कहावतें। हम लोगों को उचित है कि दूसरों के लिए जिए। हम लोगों को उचित है कि हम दूसरों के लिए जिए। जो तन मन धन से परोपकार करते हैं वही धन्य है। यदि अपने के लिए जन्म गवा दिया तो क्या किया, अपना पेट तो कुत्ता भी भर लेता है। तो इन वाक्यों में जो ये वाक्य है, अपना पेट तो कुत्ता भी भर लेता है, तो ये कहावत है। तो प्रयुक्त अनुच्छेद में अपना पेट तो कुत्ता भी भर लेता है कहावत है, जो अर्थ का पूर्ण रूप से स्पष्ट करने वाला स्वतंत्र वाक्य है, जिसका उपयोग किसी कही हुई बात के समर्थन में प्रयुक्त होता है। कहावत का संबंध किसी न किसी घटना से हुआ करता है। लोग उस घटना से संबंधित कोई पंक्ति गढ़ लिया करते हैं और जब कभी वैसा प्रसंग आता है तब वे उस पंक्ति को दोहरा कर घटना जनित बातों को पुष्टि करते हैं। जैसे यदि कोई किसी कार्य को बहुत ही सुंदर ढंग से प्रस्तुत करने की बात करे और प्रस्तुतकरण का मौका देने पर कोई बहाना बनाए तो उसके बारे में कहा जा जाएगा, नाच न जाने आंगन टेढ़ा। अर्थात जब कोई विशेष अनुभव सामान्य जन जीवन में सबके मन और बुद्धि पर अपना प्रभाव डालने में समर्थ हो जाता है, तब उस अनुभव का कथन कहावत का रूप धारण कर लेता है। कहावत लोक से संबंधित है, इसीलिए इसका नाम लोकोक्ति भी है। लोकोक्ति शब्द दो शब्दों के मेल से बना है, लोकवता युक्ति, जिसका अर्थ है लोक में प्रचलित युक्ति या कथन। ऐसा कथन जो व्यापक लोक अनुभव पर आधारित होता है, लोकोक्ति या कहावत कहलाता है। लोकोक्ति या कहावत मानव के अनुभवों की सुंदर अभिव्यक्ति है। यह वर्तमान पीढ़ी को पूर्वजों से उत्तराधिकार के रूप में प्राप्त होती है। उसमें गागर में सागर अथवा बिंदु में सिंधु भरने का अद्भुत गुण होता है। इनका प्रयोग से भाषा का सौंदर्य पूर्ण स्पष्टता तथा प्रभावशाली हो जाता है। तो हम देखते हैं कि कहीं कहावतें थे कहावतें हैं, वो प्रमुख कहावतें लोकोक्ति, उनके अर्थ एवं वाक्य प्रयोग निम्नलिखित है, जिसका हम कथन करेंगे, उसका अभ्यास करेंगे। देखते हैं अंत भले का भला, जिसका अर्थ है अच्छे काम का परिणाम अच्छा होता है। शैलेश कष्ट सहकर भी, नाम है शैलेश कष्ट सहकर भी ईमानदारी से परिश्रम करता है, इसी कारण वह आज ऊंचे पद पर पहुंच गया, इसीलिए कहा गया है अंत भले का भला।
दूसरी युक युक्ति ऐसी है लोक युक्ति कि अंधेर नगरी चौपट राजा, टके शेर बाजी, टके शेर खाजा। अयोग्य शासक के कारण कुप्रशासन, जिसके अर्थ में है उस कार्यालय का कोई कर्मचारी काम नहीं करता क्योंकि वहाँ का अधिकारी ही भ्रष्ट है। चारों तरफ अंधेर नगरी चौपट राजा, टके शेर बाजी टके शेर खाजा वाली बात है। अंधी पीसे कुत्ता खाए, काम करे कोई फल कोई खाए। पिता ने दिन रात कमाई करके धन इकट्ठा किया और उसका बेटा मौज उड़ाते उड़ाते नहीं थकता, इसी को कहते हैं अंधी पीसे कुत्ता खाए। अब पछात हो क्या जब चिड़िया, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। हानि हो जाने पर पछताने से क्या लाभ। तो यहाँ पहले तो बहुत समझाने पर भी तुमने परिश्रम नहीं किया, अब असफल हो गए तो आँसू बहाने लगे। क्या तुमने नहीं जानते अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। मार के पीछे भूत भागे, किसी की तरह से समस्या का हल करना, किसी की तरह, किसी की तरह समस्या का हल करना, कोई भी कारण हो। जब समस्या हद से बढ़ जाती है तब सा सरल उपाय के बजाय कठिन या शिक्षात्मक रवैया अपनाना, इसे कहते हैं मार के पीछे भूत भागे। हरिवंश राय बच्चन का यह वाक्य है। आँख का अंधा नाम नयन सुख, गुण के विरुद्ध नाम होना। आँख का अंधा नाम नयन सुख, जिसका अर्थ है गुण के विरुद्ध नाम होना। उसका नाम तो है वीर सिंह, मगर वह रात में चूहे से डर गया। इससे उसे देखकर तो ये यही कहावत याद आती है, आँख का अंधा नाम नयन सुख। आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, अच्छा काम छोड़कर महत्वहीन काम में लग जाना। एक पंथ दो काज, एक साधन से दो काम होना। ये कहावतें हैं, एक पंथ दो काज, एक साधन से दो काम होना। कंगाली में आटा गीला, मुसीबत में और मुसीबत आना। कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, दो व्यक्तियों की स्थितियों में अंतर होना। ईश्वर की माया कहीं धूप कहीं छाया, भाग्य की विचित्रता।
आगे देखते हैं तो एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा, एक दोष के साथ साथ दूसरा दोष भी लग जाना, यानी कि वह शराबी तो था ही, जुआ भी खेलने लगा, इसे कहते हैं एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा। काठी की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, छल कपट तथा चालाकी से एक ही बार काम मिलता है। खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, लज्जित या अपमानित होकर इधर उधर रोष प्रकट करना। घर की मुर्गी दाल बराबर, आसानी से प्राप्त हुई वस्तु को अधिक महत्व नहीं दिया जाता। चार दिनों की चांदनी फिर अंधेरी रात, थोड़े समय का सुख होना। धन दौलत ऐश्वर्य तथा जवानी पर गर्व नहीं करना चाहिए। जानते हैं नहीं संसार की रीति, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। सुंदर के सिर में चमेली का तेल, अयोग्य व्यक्ति को अच्छी चीज मिल जाना। जाको राखे साइया मार सके ना कोई, जिसका रक्षक भगवान है उसका कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता। आगे देखते हैं, डूबते को तिनके का सहारा, विपत्ति में जरा सी भी मदद किसी को उबार सकती है, बचा सकती है। नाम बड़े दर्शन छोटे, प्रसिद्ध अधिक किंतु तत्व कुछ भी नहीं है। प्रसिद्ध खूब हुए हैं लेकिन उसमें तत्व जो क्षमता होनी चाहिए वो कुछ है नहीं। नाच न जाने आंगन टेढ़ा, गुण न होने पर बहाना बनाना या दूसरों को दोष देना, खुद को कुछ मालूम नहीं और दूसरों को हम ज्ञान देते हैं, इसे कहते हैं नाच न जाने आंगन टेढ़ा। पर उपदेश कुशल बहु तेरे, दूसरों को उपदेश देने में सब चतुर होते हैं, पर उपदेश कुशल बहुत तेरे। तो यहाँ दूसरों को उपदेश देने में सब कोई मशगूल है, सब कोई होशियार है दूसरों को उपदेश देने में। बकरे की माँ कब तक खैर मनाएँगी, तो आने वाला दुख आकर ही रहता है। तुम अपने अपराधों को कब तक छुपाते रहोगे, आखिर बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। मन चंगा तो कठौती में गंगा, हृदय की पवित्रता हो तो घर में ही तीर्थ यात्रा का लाभ मिल सकता है। होनहार बिरवान के होत चिकने पात, होनहार बिरवान के होत चिकने पात। योग्य व्यक्ति के लक्षण बचपन से ही प्रकट होने लगते हैं।
यहाँ देखते हैं आगे तो हाथ कंगन और आरसी क्या? प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं। हाथ कंगन को आरसी क्या? तुम कहते हो कक्षा में 25 छात्र हैं, मैं कहता हूँ 30 छात्र हैं। चलकर कक्षा में गिन लेते हैं, हाथ कंगन को आरसी क्या? यहाँ हम कहावत पढ़ी जानी, कहावत लोकयुक्ति है, लोगों में प्रचलित होती है, वो पीढ़ी दर पीढ़ी चलती है, इसे कहते हैं कहावतें। तो कहावत का अर्थ हमें मालूम होता है, जब योग्य अवसर मिले तब ये कहावत की जाती है। यहाँ कहावत व्याकरण का एक विभाग हम समाप्त करते हैं। अस्तु।